चलिए अब सिंथेटिक रबर की तीसरी एग्जांपल यानी नियोप्रीन रबर के बारे में कुछ बातें जानने की कोशिश करते हैं। देखिए जो नियोप्रीन रबर होता है, ये इस नियोप्रीन रबर को तैयार किया जाता है two chloro one three butadiene से, ठीक है। जब two chloro one three butadiene का पॉलीमराइजेशन किया जाता है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, जब इसका हम पॉलीमराइजेशन करते हैं तो पॉलीमराइजेशन के नतीजे में जो पॉलीमर तैयार होता है, एडिशन पॉलीमराइजेशन होगा, तो जो पॉलीमर तैयार होता है इसी पॉलीमर को हम नियोप्रीन रबर कहते हैं। अब देखिए ये जो रबर तैयार हुआ है, जो नेच-, जो नियोप्रीन रबर तैयार हुआ है, इस नियोप्रीन रबर में सिर्फ एक ही किस्म का मोनोमर मौजूद है और वो मोनोमर कौन है? Two chloro one three butadiene. Same natural rubber की तरह ही वो two methyl one three butadiene था और ये two chloro one three butadiene है। मिथाइल ग्रुप की जगह कौन है? क्लोरो ग्रुप है, ठीक है। तो नियोप्रीन रबर जो है ये तैयार किया जाता है two chloro one three butadiene monomer से। सिर्फ इसमें एक ही किस्म का मोनोमर है, एक ही जो है टाइप का मोनोमर इसमें मौजूद है, इसलिए two chloro one three butadiene होने की वजह से नियोप्रीन रबर होमोपॉलीमर कहलाता है। क्या कहलाता है ये? होमोपॉलीमर कहलाता है। देखिए क्या होता है, जब two chloro one three butadiene का पॉलीमराइजेशन किया जाता है, अब two chloro one three butadiene है तो सिंपल सी बात है, आप सब समझ गए होंगे कि C H two double bond C, यहाँ दूसरे नंबर के कार्बन पर सी एल होगा, टू क्लोरो है, ठीक है, और वन थ्री ब्यूटाडाइन है मतलब पहले नंबर के कार्बन पर डबल बॉन्ड और तीसरे नंबर के कार्बन पर डबल बॉन्ड होगा, इस तरह से, ठीक है। अगर आप देखोगे वन टू थ्री फोर, दूसरे नंबर के कार्बन पर क्लोरो है, पहले नंबर के कार्बन पर डबल बॉन्ड और तीसरे नंबर के कार्बन पर डबल बॉन्ड, इसलिए two chloro one three butadiene हम इसे कहते हैं। अब इसका जब हम पॉलीमराइजेशन करेंगे तो पॉलीमराइजेशन होगा, इसका मतलब ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में एक दूसरे से जुड़ेगा, ठीक है। और जब ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में जब जुड़ेगा तो पॉलीमराइजेशन के नतीजे में जो पॉलीमर तैयार होगा वो पॉलीमर कैसा होगा, सी एच टू, ठीक है, डबल बॉन्ड, ये जो डबल बॉन्ड है उसे हम काय में तब्दील कर देंगे, सिंगल बॉन्ड में, तो ये हो गया आपका सिंगल बॉन्ड, ठीक है, फिर सी, फिर सी एल, फिर सिंगल बॉन्ड को डबल बॉन्ड में, फिर सी एच, फिर डबल बॉन्ड को सिंगल बॉन्ड में, सी एच टू, और यहाँ लग जाएगा आपका एन, क्योंकि ये यूनिट जो है वो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में एक दूसरे से जुड़ जाएगा क्योंकि पॉलीमर है, ठीक है। तो ये जो पॉलीमर तैयार हुआ है इसी पॉलीमर को हम कहते हैं नियोप्रीन रबर, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको नियोप्रीन रबर की तैयारी समझ में आ गई होगी।
देखिए, जो नियोप्रीन रबर होता है, इसकी प्रॉपर्टी अगर आप देखोगे तो नियोप्रीन पर जिस तरह से हमारा जो बुनायन रबर था उसके ऊपर केमिकल का कोई असर नहीं होता, इसी तरह से जो नियोप्रीन रबर है इसके ऊपर भी केमिकल का कोई असर नहीं होता है, कोई इफेक्ट जो है केमिकल का इसके ऊपर नहीं होता है। साथ ही साथ इसके ऊपर जो है प्रेशर का, हीट का, लाइट का भी कोई ज़्यादा असर इसके ऊपर नियोप्रीन रबर पर कोई ज़्यादा असर दिखाई नहीं देता है। इसीलिए ये जो प्रॉपर्टी इसकी है कि इसके ऊपर केमिकल का कोई असर नहीं होता है ना, या ऑयल वगैरह जो होता है, वेजिटेबल ऑयल वगैरह जो होते हैं, इसको भी इसके ऊपर कोई असर नहीं होता है, लाइट, हीट, प्रेशर वगैरह का भी इसके ऊपर कोई असर नहीं होता है। इसीलिए इसका इस्तेमाल, नियोप्रीन का इस्तेमाल, नियोप्रीन रबर का इस्तेमाल हैंड ग्लोव्स वगैरह बनाने में किया जाता है।
इसीलिए।
साथ ही साथ जो स्पोर्ट्समैन अगर आपने देखा होगा, जो स्पोर्ट्स वाले होते हैं उनके जो जॉइंट्स होते हैं, है ना, जो आप स्पोर्ट्स बाइक वगैरह आपने देखा होगा जो चलाते हैं, उनके जो नीज और जो एल्बोज वगैरह पर जो जॉइंट लगे होते हैं वो जो रबर के बने होते हैं वो नियोप्रीन रबर के ही बने होते हैं। साथ ही साथ जो स्कूबा डाइविंग वाले जो होते हैं उनके जो सूट होते हैं, जो ड्राई सूट्स जो होते हैं, वो भी नियोप्रीन रबर के तैयार किए जाते हैं। साथ ही साथ जो जो हमारे लैपटॉप्स और जो टैबलेट्स होते हैं, उनके जो स्लीव्स होते हैं, उनके जो बैग होते हैं, उनके जो जो हम स्लीव्स का इस्तेमाल करते हैं वो भी नियोप्रीन रबर के तैयार किए जाते हैं। इसी तरह से जो वायर वगैरह होते हैं, है ना, जो आपने देखा होगा हमारा जो यूएसबी वायर होते हैं या जो दूसरे वायर होते हैं, उनकी जो कोटिंग होती है वो कोटिंग भी नियोप्रीन रबर की की जाती है।